लुका कसू समाचार अध्धैनो वचन तेज मैं पढ़ रही हूँ ध्यान दे कर सुनो उसने सबसे कहा यदी कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आपे से इनकार करे और प्रति दिन अपना कुरूस उठाए हुए मेरे पीछे होले हालेलोया, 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 प्रभी शुने सबको कहां है यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे, तो अपने आपे से इनकार करे और अपना क्रूस उठाए हुई मेरे पीछे होले हालेलोया, मेरे प्यारे भाई और बहनों, प्रभी शुपर विश्वास करने के बाद ये हमारा फर्ज है, ये हमारा काम है, कि हमें प्रभु के पीछे चलते रहना चाहिए उसके पीछे होलेना चाहिए और यदि हमें प्रभु के पीछे हो लेना है तो प्रभु एक बहुत ही कठीन बात बता रहा है वो बोल रहा है कि यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आपे से इंकार करे खुद का नकार करे खुद को इंकार करे और अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे हो ले हालेलोया मेरे प्यारे भाई और बहनो प्रभुयेश्यु मसिह परमेश्वर का पुत्र अर्थात खुद परमेश्वर इनसान बन कर धर्ती पर आया और पापियों की पाप मुक्ति के लिए क्रूस पर जान दी प्रभु ने क्रूस उठाया और क्रूस उठाकर वो कलवरी के पहाड तक चला गया और जिस क्रूस को उठने उसने उठाया था उसी क्रूस पर उसे लटकाया गया प्रभु मरा पापियों के लिए पापियात्माओं की मुक्ति के लिए वो क्रूस पर मरा चालिसवे दीन आसमान में चला गया और तब से लेकर आज के दीन तक यानि तिसरे दीन प्रभू मौत से जिवित हो गया उस घड़ी से लेकर आज के घड़ी तक इशु जिन्दा है और बाइबिल कहती है वो दुबारा नहीं मरेगा वो युगान युग का राजा है पूरे संसार के लोग जानते है कि यह ऐसा एक मनुष्य था जो दुर्बल हालत में कमजोर हालत में उसे क्रूस पर लटकाया गया था और बड़ी दुर्बल हालत में वो क्रूस पर मरा था दुनिया जानती है और बहुत जल्दी दुनिया ये भी देखेगी कि जिसे तुमने क्रूस पर लटकाए हुए देखा था वो राज़ा बनकर मनुश्यों का इंसाफ करने के लिए बादलोम पर सवार होकर आएगा और पूरी दुनिया देखेगी हर आख उसकी महिमा को देखेगी हालेलोया प्रभू का इंसान के रूप में धर्ती पर जनम लेना मनुश्यों के पापों को उठाना क्रूस को उठाना यानि दूख को उठाना क्रूस पर मर जाना कमजोर दुरबल हालत में बड़ा दर्द और पीड़ा में रहकर क्रूस पर उसका मर शाना और फिर से जी उठना महिमा के साथ स्वर्ग मे शाना और फिर से वही से वह आने वाला है इनसाफ के लिए पहले दूख और उसके बाद हुई महिमा प्रभु ये शुपर विश्वास करने वाले हर एक वेक्ति के जीवन में ऐसा ही होता है पहले क्रूस उठाना पड़ता है और उसके बाद जीवन में परमेश्वर की महिमा प्रकट होती है मत्य के सुसमाचार में लिखा है प्रभ ये शुने ऐसा कहा है कि प्रती दिन अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे चलते रहो मेरे प्यारे भाई और बहनों प्रभ ये शुने बता रहा है कि यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप इसे इंकार करे वो स्वर्ग का राजा होकर भी मनुष्य बना और मनुष्यों की यानि दुनिया की लोगों की नसर में एक कमजोर पीडित और दुर्बल मनुष्य बना हालेलोया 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 एक राजा होकर स्वर्ग और पृत्वी का मालिक होकर वो इतना नम्ब्र बना एक मनुष्य के समान बन गया कमजोर और दुर्बल मनुष्य के समान बन गया यदि वो ये ना बना होता तो आपको मुझे और पूरी मानवता को कोई उम्मीद नहीं थी कोई उम्मीद नहीं थी हमारे पास ऐसी कोई ताकत नहीं है कोई ताकत नहीं है कि हम पाप से बज सकते है पाप से बचने की ताकत ही नहीं है आप जो प्रार्थना में आते है वचन को सुनते है बड़ा अच्छा लगता है और वचन सुनते समय मन में तई करते है आज घर पे जाओंगा शराब नहीं पिऊंगा घर पे जाते है घर पे पहुचने के पहले ही कोई तो आपको बुलाता है शराब पिने के लिए वो होता है दुष्टात्मा शराब का और आप न जहा कर भी वहाँ चले जाते हो आप जब वचन सुनने के लिए बैठे तब या आपने ये फैसला किया आज वचन सुनते समय मुझे सोना नहीं है पांच मिनिट प्रवचन आगे गया आपके नेंद लग जाती है मनुष्य के पास कोई ताकत नहीं है कि वो अपने आपको अधर्म से पापुन से गलतियों से बचा सकता है कोई ताकत नहीं है हम क्या फैसला करते कितने बार हम बोलते है मन मित्ताई करते है आज से मैं इसके उपर गुस्सा नहीं करूंगा आज मैं इसके उपर गुस्सा नहीं करूंगा प्रार्थना में आते हैं बड़े जोश से फैसला लेते हैं घर पे जाते हैं, भूल जाते हैं, कोई बहन है जिसको अपने सास का बड़ा गुस्सा आता है, और बार बार सास को उल्टा जवाब देती है, कुछ भी बोलती है, प्रार्थना में आती है, उसे बड़ा अफसोस होता है, आप जानते हैं, प्रार्थना में आने के बाद लोग तब क्यों होता है क्योंकि प्रार्थना सभा का माहूल पवित्रा आत्मा से भरा हुआ रहता है और ये पवित्रा आत्मा है जो हमारे दिलों में हमारे पापों का एहसास कराता है जब प्रार्थना सभा में लोग बैठते हैं ये मैं बोल रही हूँ इसलिए आपके दिल को को छुने का काम पवित्रा आत्मा कर रहा है इसलिए कोई आवरत जब प्रवचन सुनती है उसे लगता है मैं बहुत बुरा काम करती हूँ मैं सास को डाटती हूँ चिलाती हूँ अपमान करती हूँ मुझे नहीं करना है आज के बाद में नहीं करूँगी, आज से मैं घर जाऊंगी, मेरी सास कैसा भी क्यों न बरताओ करें, मैं सारी बात-बरदाश करूँगी, लगता तो जरूर है, फैसला बहुत अच्छा किया, घर जाने के बाद देखते है, सास ने घर में एक भी काम नहीं किया है, तो इतना इनिसान की हालत बहुत भले भले कामों को हम तै करते हैं, एक भी नहीं कर पाते है मनुष्य अपनी ताकत से अपने आपको बचा नहीं सकता है एक छोटा सा फैसला भी हम पूरा नहीं कर सकते है जो आलसी लोग होते हैं न हर दिन रात सोते समय सोचते हैं, सुबह मैं पांच बज उठोंगा आड़ बच जाते हैं तब तक यह उठती नहीं है कोई कोई लोग 31 दिसंबर की रात को फैसला करते है कल से मैं बदल जाओंगा एक जनवरी आएगा कल से मैं बदल जाओंगा हर साल एक जनवरी आकर जाता है पर ये तो पुराना ही रहता है साल नया बनते जाता है पर ये बदलता नहीं है ये पुराना ही रहता है आलसी लोग ताई करते हैं हर दीन में दस बज़े उठता हूँ ये बेकार है, खराब है घर के लोग मुझे क्या ताना मरते हैं, बोलते हैं, कल से मैं पांच बजे उठूंगा, सबसे पहले उठूंगा, सारा काम कर लूँगा, सबको दिखाऊंगा, सबको दिखाऊंगी, कुछ नहीं कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं, बिना परमेश्वर की ताकत, बिना हम खोकले है, कमजोर है, दुर्बल है और कुछ नहीं कर सकते है हालेलोया परमिश्वर का पुत्रयद इनसान बनकर धर्ती पर ना आता और हमारे पापों को ना उठाता और अपना लहू ना बहाता और ना कुरुस पर जाम देता तो आज मैं यहां ना होती आप यहां ना होते हम कहां होते अंधकार में हम कहां होते पापों में डूबे होए अधर्म में डूबे होए और सच्छे आर्थ से नरक के रास्ते पर चलते हुए यह उस महान परमेश्वर का अनुग्रह हो गया कि इश्व हमारे लिए कुरूस पर मरा और हमारे लिए स्वर्ग का दर्वासा खोला गया और परमेश्वर पिता कहने लगा केवल मेरे पुत्र पर विश्वास करो मैं तुम्हें पापों से आजाद कर दूँगा शुध्ध कर दूँगा, मुक्त कर दूँगा और तुम्हारे नाम को जीवन के किताब में लिख दूँगा ताकि ये जीवन खतम हो जाएगा तब तुम मेरे पास स्वर्ग में आशाओगी बाइबिल केहती है उद्धार हमारे करमों से नहीं हुआ है हमारे कामों से नहीं हुआ है भले ही हमने हजार गरिबों की मदद की होगी भले ही हमने कितने अच्छा अच्छा और भले भले काम किये होंगे पर उद्धार ये हमारे भले कामों का नतीजा नहीं है उद्धार ये इशु के क्रूस के बलिदान के उपर किये हुए विश्वास का नतीजा है क्योंकि इशु का क्रूस और उसका ये बलिदान यहीं हमारे बचने का चिन्न है हम अपने आपको नहीं बचा सकते है दुनिया का कोई भी मनुष्व, बड़ा राजा, महराजा क्यों न हो कितना भी बड़ा धनी, अमेर, व्यक्ति क्यों न हो अपने पापों को मुक्त नहीं कर सकता है अपने आपको पापों से शुद्ध नहीं कर सकता है हलेलोईया इश्यू हमारे लिए इतना नम्र बन गया कि वो इनसान बन कर आया और हमारे पापों को उठा कर उसने क्रूस पर जान दी यदि वो बोला हुता कि मैं तो राजा हूँ मुझे इस गंदगी में रहने की कोई जरूरत नहीं है मैं तो पवित रहू तुम्हारे पापों को उठाने की मुझे कोई जरूरत नहीं है हालेलोया कोई मनुष्य ऐसा होता है कि किसी बूरी आदत के कारण या कई बातों में फसे जाने के कारण बड़ा करजा कर बैठता है बड़ा करजा घर वाले चिलाते है डाटते है और ऐसा समय आता है घर वाले उसे घर से ही बाहर कर देते है तुने करजा किया है ना जब तक करजा अदा नहीं होता घर में मताना परमिश्वर यदि ये बोल देता तो हम में से कोई स्वर्ग में नहीं शाता परेश्यू कहता है पाप तुमने किया कर्जा मैं अदा करूंगा अधर्मत तुमने किये गुनाह तुमने किये पर सजा मैं उठाऊंगा दंड मैं उठाऊंगा क्योंकि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ और नहीं चाहता हूँ कि तुम नरक में तड़पते रहे मैं तुम्हें पिता के घर में स्वर्ग में लेकर जाना चाहता हूँ वहाँ अनंत काल की खुशी में मेरे साथ मैं तुम्हें रखना चाहता हूँ प्रभू हमारे लिए नम्र बन गया बाइबिल कहती है कि हमें धनवान बनाने के लिए अमीर बनाने के लिए वो कंगाल बन गया गरिब बन गया इतना उसने अपने आपको नम्र किया तो अभी जो इशू पर विश्वास करते है और इशू के पीछे जाना चाहते है उनके लिए भी जरूरी है कि हमें अपने आपका इनकार करना है ये बहुत महत्वपूर्ण और जरूरी बात है जब तक हम अपने आपका इनकार नहीं करते है हम इशू के लोग नहीं बन सकते है हम परमेश्वर के बच्चे नहीं बन सकते है हम इशू के चेले नहीं बन सकते है इश्यू का सच्छा चेला या इश्यू का सच्छा मनुश्य वही होता है जो अपने आपको इनकार करता है जब हम अंदकार में थे तब सब बातों में हम अपना ही भला देखते थे मेरा फाइदा मेरा फाइदा मुझे सम्मान मिली मुझे पैसा मिली मेरा फाइदा हो जाए मेरा, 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 मेरा देखते जाते थे जब हम अंधकार में थी इश्यू का हमने पहचाना है और इश्यू कहता है यदि आप मेरे पीछे हो लेना चाहते है तो अभी अपने आपका इंकार करो अभी मुझे मेरा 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 नहीं करना है मेरा सम्मान नहीं देखना है मेरा फाइदा नहीं देखना है मेरी भलाई हो रही है या नहीं देखना है मुझे ये देखना है मेरे प्रभु का सम्मान हो जाए मेरे प्रभु की इच्छा पूरी हो जाए जो मेरे लिए क्रूस पर मरा है उसे मैं संतुष्ट करते जाओ मेरा अपमान हो जाए या समान हो जाए मुझे खुशी मिले या गम मिले मेरे जीवन में चाहि कुछ भी हो जाए मेरे इच्छा पूरी हो जाए या कई बाते मेरे इच्छा के खिलाफ हो जाए पर मुझे मेरा नहीं सोचना है मेरा नहीं देखना है उसका देखना है उसके इच्छा को पूरा करना है उसके रास्ते से चलना है जो मेरे लिए क्रूस पर मरा है हालेलोया हालेलोया इश्यू के पीछे चलना इश्यू के पीछे चलना इश्यू के पीछे हो लेना इसका मतलब किसी एक धरम के बातों का पालन करना नहीं है हम मसीही धरम के बातों का पालन नहीं कर रहे है ये मसीही या क्रिश्चन धरम का पालन नहीं है बलकि यहाँ एक व्यक्ति के पीछे चलना है और वो व्यक्ति साधरन नहीं है वो परमिश्वर का पुत्र इश्व है जो हमारा मुक्तिदाता बन कर धरती पर आया था हालेलोया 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 हम किसी धरम का पालन नहीं कर रहे है किसी धरम के पीछे नहीं जा रहे है हम एक व्यक्ति के पीछे जा रहे है और उस वक्ति का नाम है इश्यो मसिहा जो है हमारा उद्धार करता जिसने हमारी मुक्ति के लिए क्रूस पर बलिदान किया है वो कहता है कि यदि कोई मेरे पीछे हो लेना चाहता है मेरे पीछे आना चाहता है तो अपने आपे से इंकार करे मैं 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 मेरी भलाई मेरा फाइदा ये भूल जाओ अभी मैं मर गया और मेरे अंदर मैं नहीं मसीह जीना चाहिए इश्व जीना चाहिए जब तक मैं अंधकार में था अंधकार में थी तब तक मैं था मैं थी अभी इश्यू को पैचानने के बाद और परमेश्वर की इस महान प्रेम को और प्रेम की सच्चाई को जानने के बाद अभी मैं मर गया मैं मर गई और मेरे अंदर इश्यू मसिहस जी रहा है तो मुझे मेरी भलाई नहीं देखनी है मेरा फाइदा नहीं देखना है मेरा मान सम्मान नहीं देखना है बलकि प्रभू मेरे लिए क्या चाहता है और परमिश्वर की इच्छा क्या है ये देखना है और इसलिए आगे वो कहता है कि अपने अपना कुरूस उठाकर मेरे पीछे हो लेना जो कोई अपने आपका इंकार करता है अपने आपका इंकार करता है इशू के पीछे चलना चाहता है उसी दुनिया में कठीन बातों का सामना करना पड़ता है कठीन बातों का जब हम ईशू के पीछे चलना शुरू कर देते हैं बहुत सारे बातों का सामना करना पड़ता है बहुत अपमान का सामना करना पड़ता है बहुत कश्ट और दुख का सामना करना पड़ता है ये भी सच है कि एक तरफ से हमारे जीवन में परमेश्वर का प्रेम बहते रहता है हम हर दिन परमेश्वर के प्रेम को सामर्थ को अनुभाव करते है और दुसरी तरफ से ये भी महसूस करते है कि दुनिया के द्वारा हमें ठुकराया जा रहा है अपमानित होना पड़ता है बहुत सारे बातों को सुनना पड़ता है दिल दुखित बन जाता है हर दिन दिल दुखित भी बन जाता है एक तरफ से हम परमिश्वर के प्रेम को बहते हुए देखते बड़े खुश होते है मैंने प्रार्थना किया प्रभू ने मेरी प्रार्थना सुनी मैंने मांगा प्रभू ने मुझे दे दिया मैंने कहा प्रभू से प्रभू ने मेरी बिमारे निकाल दी प्रभू ने मुझे यह आशिश दिया वो आशिश दिया एक तरफ से महिमा का जीवन है और दुसरे तरफ से दर्द और पीड़ा का भी जीवन है क्योंकि ईश्यू ने हमारे लिए कुरूस पर जान दी है उसने पहला कुरूस उठाया उसके बाद उसे महिमा प्राप्त हो गई तो जो कोई ईश्यू का है उसे भी हर दिन अपना कुरूस उठाना पड़ता है और उसके बाद ही उसको महिमा प्राप्त होती है हम जितना जितना कुरूस उठाते जाते हैं जितना जितना अपना बोज उठाकर ईश्यू के पीछे चलते रहते हैं उतनी हमारे जीवन में महिमा प्रकट होते जाती है और सबसे बड़ी महिमा तब प्रकट हो जाएगी जब हम परमिश्वर के पास यानि स्वर्ग में पहुच जाएगे और हमारे सर की उपर जीवन का ताज रखा जाएगा हालेलोया मेरे प्यारे भाई और बहनों प्रभयेश्व के पीछे चलते रहना इसका मतलब खाना पीना और मौज मजा करने का जीवन नहीं है परमिश्वर के प्रेम और सामर्थ का हर दिन हम अनुभव जरूर करते हैं पर साथ ही साथ हमें परमिश्वर के रास्ते से चलना पड़ता है और पूरा संसार परमिश्वर के इच्छा के खिलाव चल रहा है इसलिए जब हम परमिश्वर के इच्छा को पूरा करने के लिए उसके पीछे चलते हैं बहुत कुछ दूख और दर्द उठाना पड़ता है एक व्यक्ति इश्यू पर विश्वास करके पापों के क्षमा पाता है शराब से मुक्त हो जाता है तब उसके दोस्तों द्वारा उसको अपमानित किया शाता है जबतों को वो शराब पीता था दोस्तों उसके साथ बड़े प्यार से बाते करते थे हमारे में ही का एक है जब उसने शराब छोड़ दी और प्रभु के पीछे हो लेना पसंद कर दिया उस दिन से ये उनका दुश्मन बन जाता है और वो उनको ताना मारना शुरू कर देते है दोस्ते कल आज दुश्मन बन गए उसको ताना मारना शुरू कर देते बड़ा संत बन गया शराब छोड़ दिया हर दीन हर दीन उसको ताना मारते जाते है उसको बोलते जाते है ये क्या है? ये क्रूस उठाना है हालेलोया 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 अपने यह प्रार्थना में आने वाले कई भाई बहने है जो अच्छा ओफिस में काम करते है उन्होंने रिश्वत लेना बंद कर दिया है छोड़ दिया है रिश्वत लेते नहीं है तो उनके साथ काम करने वाले जो लोग होते है वो उनके उपर गुस्सा करते है तुम क्यों नहीं लेते हो हम तो लेते हैं ना तो तुम को भी लेना पड़ेगा यहां वेक्ति कितना भी कहेगी मैंने प्रभू के रास्ते से चलना शुरू किया है मुझे रिश्वत नहीं लेना है हर दिन उसे अपना कुरूस उठा कर चलना है क्योंकि उसके साथ काम करने वाले सहकरमी उससे इस बातों को लेकर नाराज है कि ये अभी हमारे अंदर का नहीं रहा है ये अभी हमारे अंदर की नहीं रही है वो हमारी तरह लोगों से रिश्वत नहीं लेती है हम उसके साथ ही टेबल पे बैठके काम करते हम रिश्वत लेते हैं इसने रिश्वत लेना छोड़ दिया है हालेलोया और कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे कम्जोरी के कारण या हमारे मुरक्ता के कारण हम कुछ गलत काम कर बैठते हैं और फिर आसपास वाले लोग बहुत जल्दी ताना मरते हैं इतना प्रार्तना में जाता था ना क्या हो गया इतनी प्रार्तना में जाते थी ना क्या हो गया प्रार्थना में आने वाले लोग, इश्यू पर विश्वास करने वाले लोग, उनको जरा भी कुछ बिमारी हो गई न, बस बाजो वाले बोलना शुरू कर देते है, घर के जो विश्वास नहीं करते वो भी बोलना शुरू कर देते, इतनी प्रार्थना में जाता है न, फाइ प्राप्त नहीं हो जाएगी पर जो कहता है मेरा दूख मेरे प्रभू के दूख के सामने कुछ नहीं है वो स्वर्ग और पृत्वी का मालिक होकर यहां तक नम्र बन गया कि लोगों ने उसके उपर थूंका भी लोग थूंके उसके उपर तो भी वो चुप रहा एक मेमने की तरह वो चुप रहा उसने अपने मुह से कोई बुरा शब्द नहीं निकाला किसी को श्राप नहीं दिया मेरे दूख मेरे प्रभू के दूख के सामने कुछ नहीं है हालेलोया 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 शैतान कितने सारे लोगों के मुह से बाते करता है कितने सारे लोगों का इस्तेमाल करके हमें सताता है विश्वासी लोग बिमार पड़ गए कि शैतन आ गया बड़ा प्रार्थना कर रहा था बड़ा विश्वास दिखा रहा था क्या हो गया और समझो विश्वास में कोई वैक्ती चल रही है और बिमार होकर मर गई तो आसपास वालों का जबन उनकी जबन और बड़ी बन जाती है जैसे कि इनके कोई मरते ही नहीं है ये जो रास्ते से चल रहे है तो भी उनके मरे जाते हैं ना आपके मरे हुए कहां जाते हैं आप नहीं जानते हमारे मरे हुए कहा जाते हम जानते है हालेलोया हालेलोया इश्व ने कहा था जो मुझ पर विश्वास करता है वो मर भी जाए तो भी जिवित रहेगा विश्वासी मरता नहीं है विश्वासी नींद लेता है एक लंबी नींद गहरी नींद लंबी नींद, गहरे नींद जब किसी के पेट में बहुत बड़ा ट्यूमर होता है न तो उसका एक लंबा ओप्रेशन होता है लंबा ओप्रेशन, पांच घंटा, आठ घंटा ओप्रेशन चलते रहता है यह ओप्रेशन खतम हो जाता है, मरीज अच्छा होता है, उसे ठीक लगता है पर यहां तक पहुचने के लिए उसको एक बड़े लंबे ओप्रेशन से गुजरना पड़ता है हम नए बनने जा रहे है, यह मिट्टी का बनाया शरीर मिट्टी में मिल जाएगा हमें स्वर्गिय शरीर प्राप्त हो जाएगा, हम परमिश्वर के प्रतिरूप के समान बन जाएगे हम बदल जाएगे, हम नए हो जाएगे, और यह नए होने के पहले प्रभु हमें गहरी नीन देता है ये लंबी नीन, गहरी नीन होने के बाद जब हम जाग जाएंगे हम देखेंगे ये शरीर नहीं रहेगा स्वर्गदुतों के समान एक नया शरीर हमारे पास रहेगा जिस शरीर को लेकर हम कुड़कुड़ाएंगे नहीं मैं काला हूँ, मैं नाटा हूँ, मैं ये हूँ, वो हूँ, नहीं वो एक स्वर्गिय शरीर होगा जिसको देखकर हम बहुत खूश हो जाएंगे अनंद काल हम उस खूशी के साथ जीएंगे तो उस महिमा तक पहुचने के लिए परमिश्वर हम एक लंबी नींद देता है तो विश्वासी का मरना, मौत, ये सच्चाई में मौत नहीं होती है ये बृत्यों नहीं होता है, बलकि यहां एक लंबी नींद होती है पर शैतान कितना जोर से बोलते रहता है, क्या फाइदा हुआ, क्या फाइदा हुआ, क्या फाइदा हुआ विश्वासी लोगों को दुख, इस दुनिया में दुख उठाना पड़ता है अपमान का सामना करना पड़ता है बहुत सारी बाते सहनी पड़ती है एक तरफ से हम परमिश्वर के प्रेम को और सामर्थ को हर दिन अनुभाव करते हैं हम देखते हैं कि परमिश्वर हम से कितना प्रेम करता है वो हमारी कितनी नस्दीक है हर दिन हम अनुभाव करते हैं और दुसरी तरफ से हमें अपना कुरूज भी उठा कर चलना पड़ता है। हालेलोया, प्रभु के महान सेवक भाई DGS दिनकरण ये बात हमेश्या कहा करते थे। इश्यू पर विश्वास करके जीवन जीना यानि एक तरफ से महिमा का जीवन और दुसरी तरफ से दूख और कलेश का जीवन है। दोनों बाते साथ साथ चलती है एक तरफ से महिमा दुसरी तरफ से क्रूस एक तरफ से महिमा दुसरी तरफ से क्रूस पर ध्यान में रखना क्रूस के बाद ही महिमा आती है यदि बिना क्रूस आपको महिमा मिल जाए तो समझ लेना ये परमेश्वर की और से नहीं है शेटान की और से है बिना मेहनत का पैसा मिल जाता है न बिना मेहनत के लोग अमिर बन जाते हैं न बिना मेहनत के लोग दुनिया के मशुहूर लोग बन जाते है यदि बिना क्रूस किसी को महिमा मिल रही है तो ये परमेश्वर की और से नहीं है और क्रूस के बाद जो महिमा आती है वो परमेश्वर की और से होती है हालेलोया हालेलोया इस केंद्र के उपर और अपने ब्रदर के उपर कितने संकट आ गए, कितने संकट हर संकट के बाद महिमा बढ़ गई हर संकट के बाद स्यवकाई में महिमा बढ़ गई कुछ लोग चाहते हैं कोई दूख नहीं उठाना है कोई बरदाश नहीं करना है कोई मेरा अपमान ना करे कोई मुझे ये ना बोले कोई मुझे वो ना बोले और आप महिमा पाना चाहते है तो शैतान आपको देने के लिए रुका है अपमानित हो जाओ प्रभु के लिए यदि आपका अपमान हो जाएगा तो ही बड़ा सम्मान मिल जाएगा प्रभु के घर में यदि यहाँ अपमान हो जाएगा तो ही बड़ा सम्मान मिल जाएगा आप अपमान नहीं जेलना चाहते है और यहीं सम्मान को पाना चाहते है तो शैतान आपको देगा भी वो पल भर का रहेगा इश्यू कहता है यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपना कुरूस उठा कर पहला कहा है अपने आपे को इंकार करे और फिर अपना कुरूस उठा कर मेरे पीछे हो ले हर दिन अपने कुरूस को उठा कर प्रभू के पीछे चलते रहना अपने विश्वास के कारण, प्रभू के नाम के कारण, हमारे सच्चाई के जीवन के कारण बहुत कुछ दूख, कलेश, दर्थ उठाने पड़ेंगे पर इनको लेकर डरना नहीं है क्योंकि हर कुरूस उठाने के बाद महिमा प्राप्त होती है हर कुरूस उठाने के बाद महिमा प्राप्त होती है हमारा जीवन, एक विश्वासी का जीवन ऐसा ही चलते रहता है क्रूस महिमा क्रूस महिमा हर दिन क्रूस उठाओ हर दिन महिमा पाओ हर दिन क्रूस उठाओ हर दिन महिमा पाओ ये मत कहो अब मैं ठक गया अभी क्रूस रख देता हूँ नहीं हम कब ठक जाएंगे प्रभू जानता है क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है, हमारे सहने से बाहर वो हमारी परिक्षा होने नहीं देता है, आपका बेटा कितने उमर का है, उसी हिसाब से आप उसके हाथ में थैली दोगे, आप कहीं बजार में जा रहे हो, आप सारी थैली बेटे के हाथ में नहीं दोगे, उसकी जि मैं ठक गया, मैं ठक गई, प्रभु सब जानता है, कुरूस को उठाते हुए चलते रहेगा, महिमा आते जाएगी और सबसे बड़ी महिमा हमें अनंत जीवन में प्राप्त होशाएगी, हालेलोया, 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 और अभी प्रार्थना करने का समय है, आप विश्वास करो कि एक पल में प्रभु येश्यू आपको च्छू कर चंगाई देगा, एक पल में वो आपके जीवन का दूख निकाल देगा, और आपके आसुओं को खुशी में बदल देगा, क्योंकि उसके लिए असंभव कुछ अन्होनी बात एक भी नहीं है, प्रभु येश्यू आज भी जिन्दा है, दो हजार वर्ष पहले वो शरीर रूप में धरती पर था, आज शरीर रूप में नहीं बलकि आत्मा के रूप में है, और दुनिया के कोने कोने में जहां जहां लोग विश्वास के साथ उसको पु इसी विश्वास के साथ आपके बिमार भाग पर हाथ रखो और यदि वहाँ हाथ नहीं रख सकते है तो आपने सीने पर हाथ रखो प्रभी इश्यू के नाम से इसी क्षन आपके शरिर की सारी बिमारिया निकल जाए इश्यू के नाम से आपके जीवन का सारा दुख निकल जाए शैतान का हरे काम आपके जीवन से और आपके परिवार से पूरी तरह से नश्ट हो जाए इश्यू के नाम से प्रभी इश्यू के नाम से शैतान का सारा काम आपके जीवन से नश्ट हो जाए सारी दुष्टात्माओं को प्रभु येश्यू के नाम सिमयाग्या दे रही हूँ इस सिक्षन इन्हें छोड़कर निकल जाओ और वापस उन्में नहीं आना इस सिक्षन प्रभु का महान सामर्थाप के उपर आजाए प्रभु का महान सामर्थ आपके उपर आजाए इसी घड़ी पवित्रा आत्मा की खुशी आपके दिल में आजाए और आपका जीवन स्वर्ग की रोशने से भरिशाए आमिन